Hello everyone, welcome to my YouTube channel. मैं Pratibha Kanpur kitchen and blog में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
Friends, आज मैं बनाने जा रही हूँ dry matar paneer की सब्ज़ी। बहुत टेस्टी लगती है और बहुत ही सरल तरीके से मैं बनाऊँगी। इतना आसान है कि आप कभी भी इसे बना सकते हैं एकदम रेगुलर सब्जी की तरीके, बट बहुत टेस्टी बनती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। बट वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिए, जिससे कि मेरे आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। matar paneer की सब्जी बनाने के लिए मैंने 300 ग्राम पनीर को स्क्वायर शेप में काट लिया हुआ है और थोड़ा सा हमने मटर लिया हुआ है, तो आधी कटोरी मैंने मटर लिया हुआ है। अब हम गैस में एक कढ़ाई रखेंगे, उसमें हम तेल डालेंगे। आप कोई भी कुकिंग ऑयल डाल सकते हैं जो आपके घर में यूज होता हो। मैं इसे सरसों के तेल में बना रही हूँ। तेल जब गर्म हो जाएगा हम जीरा डाल देंगे। यहाँ पर अगर आप थोड़ा सा ज़्यादा मसाले वाला बनाना चाहते हैं तो इसमें सूखे खड़े मसाले भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। तो बिल्कुल बारीक बारीक चॉप करके प्याज को मैंने डाला हुआ है। साथ में हम इसमें एक बड़ा चम्मच बिल्कुल बारीक कटा हुआ लहसुन डालेंगे और लहसुन इसमें थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। ये देखिए, दोनों चीज़ों को हम लो टू मीडियम फ्लेम के बीच में अच्छे से भूनेंगे। हरी मिर्च डाल दी हुई है मैंने और प्याज और लहसुन को हम गोल्डन ब्राउन कलर आने तक इसे अच्छे से भून लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं प्याज और लहसुन का कलर अच्छे से चेंज हो गया है। तो अब हम इसमें टमाटर डाल देंगे। यहाँ पर मैंने तीन बड़े साइज के टमाटर को बिल्कुल बारीक बारीक चॉप करके डाला हुआ है। आप चाहें तो इसमें टमाटर का पेस्ट भी डाल सकते हैं। ये देखिए, टमाटर के साथ ही हम इसमें ये मटर डाल देंगे, क्योंकि मैंने फ्रेश मटर ली हुई है तो मटर टमाटर के साथ ही पक जाएगी। ये देखिए, इस तरीके से हमने मटर भी डाल दिया है, मिला देंगे अच्छे से। और अभी हम इसमें कोई मसाले नहीं डालेंगे, पहले टमाटर और मटर को बहुत अच्छे से पका लेंगे। थोड़ा सा नमक डाल देंगे जिससे मटर और टमाटर बहुत जल्दी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। तो ये देखिए, मिक्स कर देंगे अच्छे से। और अब हम इसे कवर करके तीन से चार मिनट के लिए पका लेंगे। तीन चार मिनट में मटर और टमाटर दोनों बहुत अच्छे से पक जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे तीन चार मिनट तक कवर करके पका लिया हुआ है। आप देख पा रहे होंगे कि हमारे टमाटर भी अच्छे से गल गए हैं और मटर भी सॉफ्ट हो गई है। अब इसमें मसाले डालेंगे। एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक बड़ा चम्मच हम इसमें पनीर मसाला डालेंगे। आप कोई भी ब्रांड का पनीर मसाला डाल सकते हैं, बस यही मसाला इस सब्जी में बहुत अच्छा टेस्ट लाएगा। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसमें गरम मसाला भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा हमने इसमें कसूरी मेथी डाला हुआ है और सभी मसालों को हम लो टू मीडियम फ्लेम के बीच में एक से डेढ़ मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे अच्छे से भून लिया हुआ है और मसाले से तेल अलग होने लगा है। तो अब हम इसमें ये कटा हुआ पनीर डाल देंगे, मिला देंगे अच्छे से। तो इस तरीके से बहुत ही सिंपल तरीके से देखा ना मैंने बनाया हुआ है, कोई ज़्यादा मसाले भी नहीं डाले हैं, बट बहुत टेस्टी बनता है। फिर से हम इसे कवर कर देंगे और कवर करके दो तीन मिनट तक पका लेंगे, जिससे सारे मसाले जो हैं वो पनीर के अंदर बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। ये देखिए मैंने इसे दो मिनट तक पका लिया हुआ है। अब हम इसमें बहुत ही थोड़ी सी क्वांटिटी में पानी डालेंगे। थ्री टेबल स्पून के जितना लगभग मैंने इसमें पानी डाला हुआ है। अगर आप इसे ज़्यादा ग्रेवी वाला बनाना चाहते हैं तो पानी थोड़ा सा ज़्यादा भी डाल सकते हैं। फिर से हम इसे कवर कर देंगे और एक दो मिनट तक इसे कवर करके पका लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे दो तीन मिनट तक कवर करके पका लिया हुआ है और अभी ये काफ़ी ड्राई है। तो बस इस तरीके का ये dry matar paneer बहुत अच्छा लगता है। आप इसमें थोड़ा सा धनिया डाल देंगे, तो मैंने इसमें कटा हुआ हरा धनिया डाला हुआ है। मिक्स कर देंगे अच्छे से और ये हमारी बहुत ही सिंपल सब्जी है और बहुत टेस्टी लगती है। आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। आप इस सब्जी को गर्मा गर्म पूड़ी, पराठे या नान के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ खा सकते हैं, बहुत अच्छी लगती है। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक के बटन को ज़रूर हिट करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर से मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।